नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश शख्सियत। शख्सियत में आज हम आपको रूबरू करवा रहे हैं अजय देवनानी से। अजय देवनानी व्यापारी भी हैं और बीसीसीआई के प्रवक्ता भी हैं। आइए जानते हैं उनके अनुभव के बारे में और भोपाल में व्यापार व्यवसाय को किस तरह से वो उन्नति पर ले जाना चाहते हैं, किस तरह से वो कोशिशें कर रहे हैं और किस तरह से व्यापारियों की समस्याओं को वो जो है सुलझाने का काम कर रहे हैं। आइए उनसे जानते हैं उनके अनुभवों के बारे में, उनकी शख्सियत के बारे में। अजय जी, आपका बहुत स्वागत हमारे कार्यक्रम में। सबसे पहले जिक्र, किस तरह से आपकी परवरिश हुई, किस तरह से शिक्षा दीक्षा हुई और किस तरह से आपने बिजनेस संभाला, ये हम चाहेंगे कि हमारे दर्शकों को बताएँ।
नमस्कार, आपने इस कार्यक्रम में बुलाया, आपका बहुत आभारी हूँ। मैं अजय देवनानी हूँ और एट प्रेजेंट मैं बीसीसीआई के स्पोक्स पर्सन का दायित्व निभा रहा हूँ और देश की जो सबसे बड़ी व्यापारिक संस्था है CAT, confederation of all India traders, उसके भी डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी का कार्यभार निभा रहा हूँ। इससे पहले मैं न्यू मार्केट व्यापारी महासंघ में जॉइंट सेक्रेटरी और सेक्रेटरी के पद पर रहते हुए व्यापार हित और ग्राहक सुविधा में काफ़ी काम कर चुका हूँ। मैं भोपाल से ही हूँ और एक जॉइंट फैमिली में हूँ और मेरी फैमिली बिज़नेस क्लास से ही है, शुरू से बिज़नेस में ही रही और मेरी स्टडी मॉडल स्कूल से हुई है, इसके बाद एमबीएम से हुई है और इसके बाद मैंने post graduation diploma in marketing management किया है। और इसके बाद वैसे ऐसा होता है कि जनरली सिंधी परिवारों में बड़ा बेटा बहुत स्टडीज़ के लिए नहीं निकल पाता है, क्योंकि कहीं ना कहीं बिज़नेस उसको संभालने के लिए बड़े जो जो भी बड़ा रहता है फैमिली में उसको वो आके ज्वाइन करना पड़ता है अपना फैमिली बिजनेस। एज यूजुअल मैंने अपने कामों के साथ फैमिली बिजनेस ज्वाइन किया और अब मैं मैरिड हूँ और मेरे दो बेटे हैं और पॉजिटिवली मेरी वाइफ भी जो है बिज़नेस पर्सन है, उनका भी एक बुटीक है और मेरा इलेक्ट्रिकल और गारमेंट्स का बिज़नेस है। और देखा मैंने बिज़नेस में आने के बाद कि कहीं ना कहीं व्यापारी ट्रेडर्स को बहुत अपडेट होने की ज़रूरत है और आज की तारीख में जितना उसको अपडेट होने की ज़रूरत है आज की तारीख में, उसको कहीं ना कहीं अपने संगठन के माध्यम से बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो व्यापारी को कहीं ना कहीं डिमांड एंड सप्लाई रेशो में आती थी। तो मैंने ये देखा और कई चीज़ उसमें मैंने देखा कि व्यापारियों के लिए काम करने वाले कम लोग हैं, तो इन बिटवीन काम करते करते, ट्रेडिंग करते करते बिज़नेस के बीच में, तो फिर हमारे जो न्यू मार्केट की यूनियन थी और उसके इलेक्शंस थे, तो कई परेशानियाँ थी, कई चीज़ें सॉर्ट आउट करनी थी। तो मैंने देखा ये यूनियन के माध्यम से हो सकती हैं। तो मैंने फर्स्ट टाइम 2015 में न्यू मार्केट में जॉइंट सेक्रेटरी के रूप में इलेक्शन कंटेस्ट किया और जीत के आने के बाद व्यापारी हितों में काम प्रारंभ किया।
अजय जी, एक बात बताइए, एक व्यापारिक परिवार से हैं आप, व्यवसाय जो है आपको विरासत में मिला, जब तो निश्चित तौर पर जब आपने व्यापार में हाथ बटाया अपने परिवार का और उस व्यापार को आगे बढ़ाया तो कई तरह की परेशानियाँ, कई तरह की दिक्कतें आपके सामने निश्चित तौर पर पेश आई होंगी। और अब जब आप बीसीसीआई के स्पोक्स पर्सन हैं और कई और जिम्मेदार पदों का निर्वहन आप कर रहे हैं, ऐसे में आप ही हैं जो बेहतर ढंग से व्यापारियों की समस्याओं को समझ सकते हैं, उनका निराकरण कर सकते हैं, उनकी तकलीफों को आपसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता। जब आपने इलेक्शन जीते और व्यापारियों के हित में काम करना शुरू किया और जो आपके तजुर्बे थे बिजनेस में, जो जिस तरह की आपको व्यवहारिक कठिनाइयाँ आपके सामने पेश आती थी, तो अब जब व्यापारी आपके पास किसी तरह की समस्या लेके आते हैं और वो आप भली भांति जानते हैं कि ये बात बिल्कुल हकीकत में सही है, व्यापारी जो कह रहे हैं उनकी मांग जायज़ है या उनकी समस्याएँ जो हैं वो जायज़ हैं और उनका निराकरण करना बहुत आवश्यक है और किस स्तर पर उनकी परेशानियों को हम दूर कर सकते हैं, तो किस तरह से आप जो है उनकी मदद करते हैं? और आपने जब से ये जिम्मेदारी संभाली है तो उसके बाद आपको एक संतुष्टि का भाव भी आता है कि जब आप किसी की मदद करते हैं और वो आदमी खुश होता है तो दुआएं भी देता है और आपको जो है कम मन में ऐसा लगता है कि आत्मसंतुष्टि का भाव हमारे अंदर आया। तो किस तरह से आप चीज़ों को समझ के और ठीक करते हैं? जी।
2015 में जब मैंने काफ़ी टाइम बिजनेस करने के बाद आया तो मैंने ये चीज़ देखी, ऑब्जर्व करी कि जैसे हम सपोज़ एक न्यू मार्केट एग्जांपल लें, लगभग मैं बहुत समझता हूँ एशिया का एक बहुत बड़ा रिटेल मार्केट है, लगभग 1300 से 1400 दुकानें हैं वहाँ पर, शॉप्स हैं, न्यू मार्केट, जीटीबी, जवाहर भवन करके, जो हमारा कंप्लीट एरिया न्यू मार्केट का। तो मैंने ये देखा कि अगर आप आके अपनी सिर्फ प्रेमाइसिस को या अपनी शॉप को आप बेस्ट करके, अपडेट करके और ऑल india वर्ल्ड से घूम के आप वैरायटी ला के बैठ जाते हैं, और अगर आप पूरा अपना सराउंडिंग को अपडेट नहीं करते हैं और कस्टमर्स को फैसिलिटी नहीं देते हैं तो आप फिर पीछे रह जाएंगे। तो हमने यूनियन के माध्यम से जो हमारी न्यू मार्केट व्यापारी एसोसिएशन थी उसमें मेरा एक युवा साथी के रूप में मैं ज्वाइन हुआ। उस टाइम हमारे प्रेसिडेंट गंगराडे जी थे, उनके भी बहुत आशीर्वाद के साथ हमने टीम वर्क में काम किया। और सबसे बड़े जो इश्यूज़ थे न्यू मार्केट के, पार्किंग के इश्यूज़ थे और कैसे एनक्रोचमेंट फ्री वातावरण में ग्राहक आ सके उसके लिए, तो हमने वो मेहनत करी। हमने देखा कि हमें एक पूरे 1300-1400 दुकानों में कस्टमर फ्रेंडली माहौल बनाना पड़ेगा। तो इस दौरान हमें बहुत शासन प्रशासन का सहयोग मिला। न्यू मार्केट में एक M L P I, multi level parking आई, वह उसके बाद न्यू मार्केट के सराउंडिंग्स में हम लोग प्रीमियम पेड पार्किंग लेके आए। हम लोगों ने एक वुमेंस के लिए स्पेशली पिंक पार्किंग लेके आए कि कैसे एक कस्टमर आसानी से आके अपने पिंक अपने पिंक पार्किंग में वुमेंस अपनी व्हीकल पार्क कर सकें। हम लोगों ने अभी रिसेंटली जब हमारी टीम थी वहाँ पे तो पेबल्स का काम स्टार्ट कराया कि एक फ्लोरिंग, एक अच्छी स्ट्रीट्स मिले आने वाले कस्टमर्स के लिए। हमारे टेन्योर में लगातार, और हमने मतलब सारी चीज़ें करी। आज स्वच्छता में हम अपने न्यू मार्केट को 3 बार नंबर 1 पे लाए। हमने पूरे मार्केट में डस्टबिन्स लगाए और हमने स्वच्छता के साथ सुरक्षा के लिए भी लोगों को, व्यापारियों को अवेयर किया और ग्राहक देवो भव की भावना के साथ काम किया। आज हमने पूरे मार्केट में उस टाइम सीज फायर सिलेंडर्स बंटवाए कि कैसे हम लोग एक सुरक्षित कैंपस में रह सकते हैं। एमएलपी के पास एक फायर ब्रिगेड खड़ी करवाई और इसके बाद 2018 के टेन्योर में जब मैंने काम किया तीन साल बहुत अच्छा तो उसके बाद मैं जॉइंट सेक्रेटरी से सेक्रेटरी के पद पर आया, अपना बिजनेस भी रन करता रहा। और आ, हम बात करें वुमेन एम्पावरमेंट की तो मेरी वाइफ खुद एक बिजनेस पर्सन पर्सन है, उसने मुझे इनकरेज किया हमारे बिजनेस में, मेरी फैमिली ने इनकरेज किया और मैंने उसको इनकरेज किया कि कैसे आप भी एक अच्छा काम कर सकती हैं। तो she is owner of a boutique और वो बहुत सारी चीज़ें साथ में उसकी कर रही है, एक हाउस मेकर भी है, एक होम मेकर भी है और अपना बुटीक भी रन कर रही हैं। और कैसे पूरी फैमिली ने मुझे सपोर्ट भी किया, क्योंकि कहीं ना कहीं व्यापारी ट्रेडर्स बहुत बिजी रहता है अपने कामों में, क्योंकि उस बिज़नेस के वर्किंग आवर्स बहुत हैं, सुबह दस से लेकर रात दस तक लगभग ट्वेल्व आवर्स एक बिजनेसमैन का होता है। इसके बीच अपनी सोसाइटी के लिए टाइम निकालना या अपने संगठनों के लिए टाइम निकालना और उसको बेहतर बनाना, एक ये डिवोशन बहुत बड़ा डिवोशन था। तो हमारी टीम ने, मेरी फैमिली ने, सभी लोगों ने सपोर्ट किया। आ, मेरे पिताजी ने भी अपने टाइम में, जबकि वहाँ एसोसिएशन उस टाइम कुछ नहीं थी, तो न्यू मार्केट में एक प्याऊ की स्थापना उन्होंने उस टाइम करी थी। एक झंडा चौक वहाँ पे पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी सबसे पुराना राष्ट्रीय पर्व मनाने की जगह न्यू मार्केट में वहीं है। वहाँ पे आप कभी आएंगे मेरे शॉप के पास तो पांच पेड़ हैं आज, वो बहुत ग्रीन है, बहुत हाइट के साथ हैं। हम क्लीन भोपाल ग्रीन भोपाल की बात करते हैं, तो आप कभी भी अभी हॉट सीज़न समर सीज़न में आएंगे तो वहाँ आके आपको रिलैक्स लगेगा कि जो पेड़ की छाँव में बात है वो एसी में भी नहीं। इस दौरान फिर हमने 2018 में और भी कई इनिशिएटिव्स लाए, लेकिन इस टेन्योर में हमारे पास सबसे बड़ी समस्या आई कोविड के रूप में। किसी ने सोचा नहीं था, अनएक्सपेक्टेडली कोविड आ गया, लोगों ने समझा कि रिटेल बाजार अब खत्म हो जाएंगे, कोविड जैसी चीज़ आई है। और उस टाइम भी फिर हम लोगों ने फाइट किया, तेरह सौ लोगों का बाजार था। बहुत टीटी नगर पुलिस का मैं आभार व्यक्त करता हूँ, जिला प्रशासन का आभार व्यक्त करता हूँ, जिन्होंने बहुत सहयोग किया न्यू मार्केट जैसे सभी बाज़ारों का। कभी कोई ऐसी कैजुअलिटी या कोई घटना नहीं हुई तेरह सौ दुकानों में परेशानी वाली। और फिर जब मार्केट खुला, हमने लगातार संवाद स्थापित किया। जब इन्फेक्शन कम हुआ कोविड का फर्स्ट वेव में, तो हम लोगों ने संवाद स्थापित करके धीरे धीरे मार्केट खुलाया, तीन, तीन से पाँच, पाँच से सात, और दिवाली में पूरा मार्केट खुला। तब हमने ये देखा कि कैसे ये बात थी, सब जगह ये बात आ रही थी कि अब रिटेल बाज़ार अब नहीं हो पाएगा, ये कोविड ने ऐसा आ गया है, फूड इंडस्ट्री ख़त्म हो जाएगी, ऐसी कई बातें आई। लेकिन रीएस्टेब्लिश हुआ, भोपाल के बाज़ार रीएस्टेब्लिश हुए, india के सब बाज़ार रीएस्टेब्लिश हुए, ग्राहकों ने पुनः भरोसा जताया अपने लोकल बाज़ार में। देश के माननीय प्रधानमंत्री जी ने, माननीय <clears throat> सभी नीति निर्धारकों ने ये नारा दिया, go vocal for local, make in India वाली बात आई, तो कहीं ना एक ट्रस्ट आया, फेथ आया, और उसमें देश भर की सारी व्यापारी यूनियन ने आगे बढ़ के काम किया। आप देखेंगे उस टाइम भोजन व्यवस्था थी, तो देश के व्यापारी आके आके उन्होंने भोजन व्यवस्था करी, कैसे मार्केट में सोशल डिस्टेंसिंग हो, कैसे मार्केट में आ, मास्क का फ्री वितरण हो, कैसे सैनिटाइजेशन हो, ये सब सुनिश्चित किया व्यापारियों ने देश भर के। और इसमें न्यू मार्केट व्यापारी महासंघ ने भोपाल में लीड रूप से काम किया था और एक आश्वस्त बाजार और आश्वस्त ग्राहक दी, ग्राहक को एक आश्वस्त बाजार दिया कि वो आए पुनः रिटेल बाजार में आए और काम करें। इसके बाद दिवाली में लगभग पूरा बाजार खुला। अनफॉर्चुनेटली फिर अप्रैल में सेकेंड वेव आ गई। मैं बता रहा हूँ अपने दोनों टेन्योर के दो साल में बड़ा ये डिफिकल्ट था और उस टाइम वैक्सीनेशन ही एकमात्र मूल मंत्र था। तो हम न्यू मार्केट वालों ने लगभग लगभग हमारी एसोसिएशन में मेरे प्रेसिडेंट उस टाइम गंगराडे जी थे, उनका बड़ा सहयोग रहा।
जी।
अभी मेरे बीसीसीआई में प्रेसिडेंट पाली साहब हैं, ये कहीं ना कहीं ये लीडर्स हैं, इन्होंने हम सबको मोटिवेट किया, जितने हम सब जूनियर्स थे व्यापारी, इन सब इन सब लीडर्स ने हमें मोटिवेट किया कि आप आइए आगे बढ़ के, क्योंकि अगर आप ये करते हैं तो व्यापारी कहीं ना कहीं मतलब मैं कहूँगा फ्रंट लाइन वॉरियर के रूप में काम किया, एक सोशल वर्कर के रूप में काम किया और वैक्सीनेशन का एक बहुत बड़ा अभियान चालू किया हमने। और मतलब उस टाइम माननीय चिकित्सा मंत्री श्री विश्वास सारंग जी ने हमें बहुत मोटिवेट किया कि शटर उठाओ पहले और टीका लगाओ, शटर उठाओ और टीका लगाओ, टीका लगाओ और शटर उठाओ। तो वो एक हम बहुत मोटिवेट हुआ और हमने अपने अपने स्टाफ का, फैमिली मेम्बर्स का लगातार कैंप्स लगा लगा के न्यू मार्केट में और आसपास जितने एरियाज थे उनके भी लोग हमारे पास आके वैक्सीनेटेड हुए और हमने एक सुरक्षित वातावरण दिया, मा, मास्क का अभियान चलाया, जन जागरूकता, स्वच्छता का अभियान चलाया। इसके बाद लगातार बीएमसी के सहयोग से न्यू मार्केट को सैनिटाइज कराया और अंततोगत्वा वैक्सीनेशन के माध्यम से कराया, मार्केट को सुरक्षित कराया, भोपाल को सुरक्षित कराया और उसका जून से रेगुलर बाजार खुल गए।
जी अजय जी, ये तो बात हो गई, एक कोविड था, एक फेज़ था, वो आया और चला गया और उम्मीद करेंगे, ईश्वर से प्रार्थना करेंगे कि ये थोड़ा बहुत भी यदि वो रह भी गया तो वो भी चला जाए। और जिस तरह की हमारी सरकारों ने कोशिशें की, वैक्सीनेशन महाअभियान चलाए, हमारे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने जिस तरह से मुस्तैदी दिखाई और पूरे सरकार और पूरा अमला जो इस तरह से लगा और आपके व्यापारियों ने भी जिस तरह से सहयोग दिया, तो आज हम जो है सुरक्षित हैं और हमारा प्रदेश सुरक्षित है। लेकिन ये तो एक फेज़ वाली बात होगी, जो आया था चला गया और चला भी जाएगा यदि थोड़ा बहुत रह भी गया है। लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जिन्होंने मार्केट को जो है बहुत प्रभावित किया, खासतौर से मॉल कल्चर हो गया, दूसरा ऑनलाइन शॉपिंग हो गई। कितना प्रभाव इसका पड़ा व्यापार पर और व्यापारी इनसे कितने प्रभावित हैं और इस जो ये ऑनलाइन शॉपिंग की जो प्रवृत्ति पनपती जा रही है लोगों में या मॉल कल्चर का जो बहुत ज़्यादा ट्रेंड बढ़ गया, ऐसे में छोटे दुकानदार जो पूरे भोपाल के लोग हैं, भोपाल के दुकानदार हैं, सिर्फ न्यू मार्केट की बात नहीं कर रहे हैं, और भी कई मार्केट हैं भोपाल में, इन छोटे दुकानदारों की परेशानियों को समझकर उनकी समस्याओं का निदान किस तरह से आप करते हैं या क्या इस तरह के उपाय अपनाते हैं कि जो ग्राहक है वो आपकी दुकान तक आए ताकि व्यापार व्यवसाय चले तो एक जो साइकिल है वो बना रहे और अर्थव्यवस्था हमारी मजबूत हो सके, उसके लिए आप क्या कर रहे हैं?
निश्चित रूप से confederation of all India traders व्यापारियों की सबसे बड़ी संस्था है, उसके प्रतिनिधि के नाते, बीसीसीआई के प्रतिनिधि के नाते अब हम लगभग संपूर्ण भोपाल के हर व्यापारिक क्षेत्र का व्यापार कैसे उन्नति करे, कैसे रिटेल होलसेल सभी क्षेत्रों को, औद्योगिक क्षेत्रों को भी कैसे राहत मिले, इसका हम लोग पूर्ण अध्ययन करके और अपना जो भी हमारा मेमोरेंडम है, जो भी हमारा ज्ञापन है, निश्चित रूप से हम लगातार संवाद कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हम लोग लगातार ये बात केंद्रीय मंत्रालय तक और स्टेट मंत्रालय तक पहुंचाते रहे कि अगर हमें देश के व्यापारियों को, देश के रिटेल व्यापार को बचाना है तो कहीं ना कहीं बहुत सारी उनको राहतें प्रदान करनी पड़ेगी। आज और इसके लिए लगातार हमारी एसोसिएशन संवाद स्थापित कर रही है। आज मेक इन india वाली बात है, गो वोकल फॉर लोकल वाली बात है, तो एक पुनः कोविड के बाद लोगों ने आस्था व्यक्त करी है रिटेल बाजार में। अब रिटेल बाजार की जैसे जो प्रॉब्लम्स हम लोग लगातार उसके लिए सतत सतत संवाद कर रहे हैं। आज हम जैसे देखेंगे तो मल्टी लेवल पार्किंग की नीड्स है हर जगह। आज कोलार में आप जाएँगे तो एक भी मल्टी लेवल पार्किंग नहीं है। तो ये हमने शासन प्रशासन की बात बात रखी है कि भोपाल के जितने भी मार्केट्स हैं वहाँ पे मल्टी लेवल पार्किंग्स आनी चाहिए जहाँ भी जगह हो। इसके बाद महिलाओं के लिए टू व्हीलर पिंक पार्किंग आनी चाहिए, महिलाओं के लिए specially four wheel pink parking आनी चाहिए जहाँ वो अपने पार्किंग स्पेस उनके लिए विशेष रूप से अलॉटेड रहे। She lounge का प्रावधान होना चाहिए। सुलभ कॉम्प्लेक्स तो हैं, पर अब अगर हम स्वच्छता की बात करें तो she lounge her market में होना चाहिए। इसके बाद आज जैसे हर मार्केट में फ्लोरिंग अच्छी होनी चाहिए, आ, ऐसे पेबल्स ब्लॉक फ्लोरिंग होनी चाहिए इस पर हैवी हैवी व्हीकल भी चले जाएं तो कोई दिक्कत नहीं हो। हर मार्केट में हैपनिंग प्लेस, जैसे आज आप हम बैठे थे तो एक न्यू मार्केट में एक बहुत फेमस प्लेस है टॉप एंड टाउन में, न्यू मार्केट का एग्जांपल देके बात कर रहा हूँ, तो वो एक happening place of the town है। ऐसे उससे कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश का टूरिज्म भी इफेक्ट होता है। अगर आप हाँ हाँ
यानी कुल जमा आप ये अजय जी ये कहना चाह रहे हैं कि जब तक बाजारों में सुविधाओं में इजाफा नहीं होगा तो तब तक उनका विकास संभव नहीं है।
निश्चित तौर पर।
ग्राहक जो है वो स्वाभाविक तौर पर ऑनलाइन शॉपिंग की तरफ जाएगा या फिर मॉल जाएगा जहां उनको बेहतर सुविधा मिल सकती है।
जी
तो यानी कुल जमा ये है कि जितने भी बाजार हैं जो नए डेवलप भी हो रहे हैं, जो नई नई टाउनशिप्स बनती चली जा रही हैं बड़ी बड़ी भोपाल में, वहां पे जो बाजार डेवलप हो रहे हैं तो वहां पर भी ये, ये तमाम सुविधाओं सुविधाओं का प्रावधान किया जाए और जहां सुविधाएं नहीं है वहां सुविधाओं में इजाफा किया जाए।
जी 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 जी
ये मतलब कुल मिला के कहना है। यदि ये तमाम चीजें व्यापारी मिलकर, जनभागीदारी से, नगर निगम और प्रशासन मिलकर ये करता है तो निश्चित तौर पर बाजार पर असर पड़ेगा। क्या कहेंगे?
निश्चित निश्चित तौर पर आज जैसे एक कल्चर आया था मॉल कल्चर, मॉल के बाद भी एक ग्राहक की आत्मीयता थी, एक एक कस्टमर की आत्मीयता थी, वो जुड़ा रहा भोपाल के रिटेल बाज़ारों से। तो अब कहीं ना कहीं ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की बात करते हैं तो हम ये चाहेंगे कि हमारी परंपरा में सबसे पहले ग्राहक देवो भवो की भावना के साथ काम होता है। अगर वो ईज ईजी रूप से मार्केट में नहीं आ पा रहा, पार्किंग फैसिलिटीज़ नहीं मिल रही है, इसमें एलईडी लाइटिंग्स की बात है कि आए वो एलईडी लाइटिंग्स रहे मार्केट में, और इसके बाद जो है ई रिक्शा का प्रोविजन हो कि मल्टी लेवल पार्किंग से मार्केट में लोगों को दूर तक जाना पड़े तो एसोसिएशन या गवर्नमेंट की तरफ से ई रिक्शा हो, दिव्यांगों के लिए ई रिक्शा की सुविधा हो, ऐसे बहुत सारी योजनाएं, बहुत सारा हमने संवाद बीसीसीआई के माध्यम से स्थापित किया है अभी लगातार शासन प्रशासन से कि एनक्रोचमेंट फ्री जोन रहे, ऐसी कई सुविधाएं। तो कहीं ना कहीं ऑनलाइन आपसे आपको करने के लिए और ऑनलाइन के लिए रेगुलेटरी सिस्टम हो, ये कैट के माध्यम से हम अभी आपने देखा होगा कि एक निर्णय आया था जिसमें क्लॉथ्स और फुटवेयर पे जीएसटी की दरें बढ़ाई गई। तो ये पूरी तरीके से कैट के माध्यम से कैट ने ये सेंट्रल मिनिस्टर को बताया, फाइनेंस मिनिस्टर को और एमएसएमई मिनिस्टर को, कि ये कहीं ना कहीं जीएसटी कपड़ों पे और फुटवेयर पे लगने से जो इंक्रीज़ हुआ है, जीएसटी लगता है कि जो रेशियो इंक्रीज़ हुआ है फाइव परसेंट से ट्वेल्व परसेंट, उसमें कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ों के साथ एक्सपोर्ट इंपोर्ट पॉलिसी में भी दिक्कत होगा। फिलीपींस, चाइना, ऐसे कई और देश थे जिनका क्लॉथिंग, जिनके टेक्सटाइल हमसे सस्ता हो जाता। तो एक ये मेक और मेक इन india कंसेप्ट से के खिलाफ थी ये सब जो जीएसटी में। तो जीएसटी का जो ये फिर रोल बैक हुआ तो कहीं ना कहीं व्यापारी संगठन ने बात बताई कि इससे सीधे सीधे ये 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 जो है रोटी कपड़ा मकान बेसिक ज़रूरत है और अगर कपड़े पे कहीं ना जीएसटी बढ़ता है तो इसकी इसकी जो परेशानी होगी एक आम उपभोक्ता तक जाएगी, छोटे ग्राहक तक जाएगी, तो वो परेशान होगा। तो ये रोल बैक हुआ कहीं ना कहीं संगठन की बात रखने से। तो निश्चित रूप से मैं ये कहता हूँ कि जहाँ भी स्मार्ट सिटी डेवलपमेंट हो रहा है या जहाँ भी इस टाइप के मार्केट डेवलप हो रहे हैं तो वहाँ की एसोसिएशंस को उनके एडवाइजरी कमेटी में होना चाहिए। जैसे हम न्यू मार्केट व्यापारी एसोसिएशन के स्मार्ट सिटी एडवाइजरी कमेटी में भी है। तो निश्चित रूप से वहाँ का डेवलपमेंट अगर वहाँ की रहवासी क्षेत्रों में के प्रतिनिधियों से, व्यापारिक क्षेत्रों के प्रतिनिधियों के मुताबिक होता है तो कहीं ना कहीं वो उसको उस हिसाब से वो संरक्षण होगा और उस हिसाब से ग्राहक सुविधा और व्यापारी सुविधा वहाँ से बढ़ेगी।
अजय जी, एक बात मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जो प्रतिस्पर्धा का दौर है, चारों तरफ से जो है कंपटीशन बहुत है कि आप एक सिरा पकड़ो तो दूसरा सिरा छूटता है। नए उद्यमियों को आगे आने के लिए कि लोग अपना खुद का रोजगार स्थापित करें, दूसरों को भी रोजगार दें, इसके लिए सरकार भी प्रयास कर रही है और मोटिवेट भी कर रही है, लोगों को ऋण भी उपलब्ध करा रही है नौजवानों को ताकि वो अपना खुद का रोजगार स्थापित करें, क्योंकि सरकारी नौकरियाँ इतनी मात्रा में नहीं निकल सकती कि जो बेरोजगार हैं हमारे मध्य प्रदेश के युवा वो उन सबको सरकारी नौकरियाँ दे सके। तो कोशिश यही है कि उद्योग धंधे आए ताकि रोजगार के अवसर बढ़ें और सरकार का जो कहना चाहिए कि सबसे ज्यादा फोकस इस बात पर है कि जो नौजवान हैं, जो पढ़े लिखे नौजवान हैं, वो अपना खुद का व्यवसाय शुरू कर सकें। लेकिन जो व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं, रोजगार धंधा शुरू करना चाहते हैं, उनको कई तरह की दिक्कतें पेश आती हैं, फाइनेंशियल भी होती हैं, सपोर्ट भी नहीं मिलता, प्रतिस्पर्धा का दौर है, क्या करें क्या नहीं करें। आप जब इस जिम्मेदार पद पर हैं बीसीसीआई, क्या ऐसे नौजवानों को प्रमोट करने के लिए, उनका उत्साह बढ़ाने के लिए, उन्हें मार्केट में जगह देने के लिए या किसी तरह से भी उनकी मदद करने के लिए ताकि वो भी अपना व्यापार व्यवसाय चला सकें और एक सफल व्यवसायी आप लोगों की तरह बन सकें, इसके लिए कोई मुहिम या कोई एक ऐसा प्लान आपका है ताकि आपसे जुड़कर जो हमारे नौजवान हैं वो प्रेरित हो सकें आपको देखकर और वो भी अपना रोजगार धंधा शुरू करके खुद भी रोजगार प्राप्त करें और दूसरों को भी रोजगार दें?
कोविड में ये बात बिल्कुल क्लियर हुई कि जो सबसे ज़्यादा प्रभावित क्षेत्र हुआ वो एमएसएमई हुआ।
जी।
एमएसएमई क्षेत्र सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस। तो इसके बाद हमारे सभी संगठनों, व्यापारिक संगठनों ने बहुत लगातार संवाद किया और आज उस संवाद का ही परिणाम है कि बहुत सारी चीज़ें सरकार लेके आ रही है। अभी कुछ दिनों पहले मुख्यमंत्री उद्यमी योजना लॉन्च हुई, MP की बात कर रहा हूँ मैं, उसमें 50 लाख तक के ऋण की योजना है। आप उन चीज़ों को समझिए। और एमएसएमई, हम मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो आपने कहा कि इसमें बीसीसीआई क्या कर रही है, तो हम लोग लगातार ये कैंप ऑर्गेनाइज कर रहे हैं।
मार्केट्स मार्केट्स में जाके हमारा प्लान आगे जाके हर मार्केट में कैंप लगेंगे कि एमएसएमई की जो भी योजनाएँ हैं वो लोगों तक पहुँच पाएँ। कैसे आपको 10 लाख तक का मुद्रा लोन मिल सकता है। अब मुद्रा लोन की बात है तो मुद्रा लोन में अभी भी रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है, हम उसके लिए भी प्रयास रहते हैं, लगातार लिखते हैं गवर्नमेंट को कि इसमें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है और कम किया जाए, इसको इंटरनेशनल मार्केट्स के लेवल तक लाया जाए, ताकि जो स्टार्टअप्स हैं या यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको रिलीफ मिले बिजनेस स्टार्ट करने में, ईज ऑफ डूइंग वाली बात हो। तो एमएसएमई के लिए ये एक मुख्यमंत्री उद्यमी योजना आई, इसकी जानकारी मैंने आपके माध्यम से दी और इसमें काफ़ी लोगों ने अभी जैसे जानकारी आई है, इसको इसमें काफ़ी लोग लाभ रहे हैं। आज एक स्टार्टअप योजना का लाभ उद्घाटन हो रहा है तो उसका भी लाभ निश्चित रूप से मिलेगा। और हमने ये भी देखा है, अभी बीसीसीआई ने भी एक फैसला लिया है कि उन्होंने ये किया है कि जो महिलाओं की मेंबरशिप है बीसीसीआई में, उसको उन्होंने 25 परसेंट रिलैक्सेशन के साथ किया ताकि यंग एंटरप्रेन्योर्स या महिला उद्यमी आएँ और बीसीसीआई के माध्यम से वो भी बीसीआई बीसीसीआई की मेंबरशिप लेकर अपनी और और जो लोगों की समस्या है उनकी जानकारी पूर्ण रूप से आए। तो एक ये कहीं ना कहीं प्रतिनिधित्व देने वाली बात है और फ़ी कम करके यंग एंटरप्रेन्योर्स को जोड़ना, स्टार्टअप्स को जोड़ना, महिला उद्यमियों को जोड़ना, और हम लगातार संवाद ये कर रहे हैं सरकार से कि कैसे रिटेल क्षेत्र को राहत राहत मिले, होलसेल क्षेत्र को राहत मिले और कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरर क्षेत्र को भी राहत मिले।
बिल्कुल।
निश्चित रूप से हम ये संवाद कर रहे हैं और आप देखेंगे इसका आने वाले समय में कि कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा एडवांटेज भोपाल के और मध्य प्रदेश के रिटेल बाज़ार में और होलसेल बाज़ार में आपको देखने को मिलेगा।
अजय जी, बहुत ही सुंदर विचार हैं आपके और आपकी कोशिश है निश्चित तौर पर रंग लाएँ। यही हमारा हमारी उम्मीद भी हो, यही शुभकामनाएँ भी हैं कि निश्चित तौर पर आपने जो जिम्मेदारी आपने ली है उसका पूरी तरह से निर्वहन कर सकें और ख़ास तौर से जो नए उद्योग में आना चाहते हैं, व्यापारी व्यापार करके अपना रोजगार स्थापित करना चाहते हैं, उनके लिए आप प्रगति का मार्ग प्रशस्त करेंगे आप लोग सब मिलकर। और निश्चित तौर पर जिस तरह से व्यापार व्यवसाय को आप बढ़ाना चाहते हैं, व्यापारियों को भी सुविधाएँ देना चाहते हैं और जो ग्राहक हैं, जो अतिथि देवो भवा वाली जो भावना है, उस भावना से जिस तरह से आप काम कर रहे हैं, उनको भी बेहतर सुविधाएँ दिलाने के लिए जो प्रयत्न कर रहे हैं, वो सारे प्रयत्न जो हैं आपके सफल हों, यही हमारी शुभकामनाएँ हैं। और आप हमारे इस कार्यक्रम में आए, आपका बहुत शुक्रिया। तो ये थे बीसीसीआई के प्रवक्ता अजय देवनानी, जिन्होंने बताया कि किस तरह से वो कोशिश कर रहे हैं कि व्यापार व्यवसाय जो है भोपाल का वो उन्नति करे और भोपाल के बाजार सर्व सुविधा युक्त हों और व्यापारी भी जो हैं वो भी एक बेहतर व्यापार करके अपना जीवन खुशहाल बना सकें। फिलहाल दीजिए इजाजत, बने रहिए आप हमारे साथ। नमस्कार।